नमस्कार, आप देख रहे हैं News24. मैं हूं विपनेश माथुर और तीन बजे के बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ कर रहे हैं। बस थोड़ी देर पहले दिल्ली एनसीआर में तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। बड़ी खबर, और इसकी तीव्रता पांच दशमलव आठ मापी गई है। नेपाल का कालिका इसका भूकंप का केंद्र रहा है। दोपहर ढाई बजे, जी हां, दोपहर ढाई बजे ये भूकंप के झटके महसूस किए गए। बारह सेकंड तक लोगों ने भूकंप के झटकों को महसूस किया है। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता पांच दशमलव आठ मापी गई है। भारत, नेपाल और चीन में भी भूकंप के ये तेज झटके महसूस किए गए हैं। तो नेपाल के कालिका में इसका केंद्र मिला है भूकंप का और इसकी तीव्रता पांच दशमलव आठ मापी गई है। दिल्ली एनसीआर में भूकंप के तेज झटके लोगों ने महसूस किए और जैसे ही ये झटके लगे लोग अपनी सीटों से उठ खड़े हुए, बाहर निकलने की भी कोशिश की और कई जगह पर जो घर और ऑफिस में फर्नीचर रखा है, पंखे लगे हुए हैं, वो तक हिले हैं। कई बार भूकंप के तेज झटकों ने डराया है। नेपाल में तो काफ़ी कुछ भूकंप ने बर्बाद कर दिया था और एक बार फिर से दिल्ली एनसीआर समेत नेपाल, चीन ने, चीन को भूकंप ने डराया। ये देखिए कुछ तस्वीरें सामने आई हैं, वो हम आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस तरह से, क्योंकि ये इंस्ट्रक्शंस हैं, जब भी आप अंदर हैं कोशिश कीजिए कि आप खुले मैदान में निकलकर बाहर आ जाएं जब तेज झटके आपको भूकंप के नजर आए। और न्यूज रूम से प्रशांत गुप्ता हमारे साथ मौजूद हैं। प्रशांत, हमने वो मंजर देखा था जब भूकंप के तेज झटके महसूस हुए, हर कोई उठ खड़ा हुआ, अपनी सीट से बाहर निकलने की कोशिश की गई। और क्या जानकारी आपके पास, कहां-कहां इन भूकंप के झटकों ने लोगों को डराया है?
देखिए, मैं आपको बताऊं विपनेश, ये भूकंप का झटके जो हैं वो नेपाल का कलिका है, कलिका जिला है, उससे 12 किलोमीटर दूर जो कि उत्तराखंड का लगा हुआ इलाका है पिथौरागढ़ का, और ये हिमालय रेंज में इसके झटके आए हैं। 10 किलोमीटर भीतर, धरती के भीतर ये हलचल हुई है और इसकी जो तीव्रता थी वो रिक्टर स्केल पर 5.8 दशमलव मापी गई है और इसका सीधा असर जो है वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और दिल्ली और इसके अलावा जो बिहार का इलाका है वहाँ वहाँ पे भी ये कुछ कुछ इलाकों में झटके महसूस किए गए हैं। खास तौर पर इसके जो तीव्र झटके महसूस किए गए वो उत्तराखंड और जो ये तराई का इलाका है जो कि बरेली, रामपुर, मुरादाबाद होते हुए जो इलाका है, यहाँ पर काफ़ी झटके महसूस किए गए हैं। दिल्ली एनसीआर में चूंकि काफ़ी हाई राइज बिल्डिंग है, दिल्ली एनसीआर में बहुत तेज झटके महसूस किए गए। लगभग 12 सेकंड तक इसकी झटके जो रहे, भूकंप के झटके रहे वो लगभग 12 सेकंड तक महसूस किए गए। हम लोग खुद दफ्तर में मौजूद थे और उस दौरान जब झटके महसूस हुए तो हम लोग खुद घबरा गए और बहुत सारे लोग यहाँ से निकलकर बाहर की तरफ गए। तस्वीरें देख सकती हैं आप, जहाँ पे साफ तौर पे दिखाई पड़ रहा है कि झटके कितने तेज थे। चूंकि ये हिमालयन रेंज में झटके आए हैं और ये सीधे उत्तराखंड से जुड़ा हुआ इलाका है, नेपाल और उत्तराखंड का जो कि पिथौरागढ़ का जो इलाका है, उसके उससे आगे बढ़ते ही Nepal का बॉर्डर शुरू होता है और ये हिमालय रेंज में झटके महसूस हुए हैं। और ये जो हिमालय रेंज के झटके हैं उसकी सीधा तौर पे अगर असर देखा जाए तो वो दिल्ली एनसीआर के इलाकों में, क्योंकि चूंकि यहाँ पर हाई राइज बिल्डिंग काफ़ी है और उस पर वो असर देखने को सीधे तौर पे मिला। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के भी कई जिले हैं जहां पर भूकंप के झटके सीधे तौर पे महसूस किए गए हैं। इसके अलावा Nepal के अलावा चाइना में भी, चूंकि जो हिमालय बेल्ट है वो चाइना को भी टच करती है, वहां पर भी ये झटके महसूस किए गए हैं। हालांकि अभी तक किसी तरीके की जान माल या किसी बड़ी हानि की खबर अभी तक नहीं आई है, लेकिन ये पिछले दो तीन महीने में अगर हम बात करें तो ये चौथी बार इस तरीके के भूकंप के झटके महसूस हुए हैं। Nepal एक बार फिर से एपिक सेंटर बना है और इससे पहले भी झटके आए थे वहां पर, उस समय भी Nepal में ही इस तरीके का एपिक सेंटर बना था। तो ये लगातार जो झटके हैं भूकंप के, वो हिमालय रेंज में जो हलचल हो रही है या फिर जो अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ इलाका है, जो पहाड़ी इलाका है, उस बेल्ट में इस तरीके की हलचल हो रही है। तो एशिया की अगर हम बात करें तो ये खास तौर से हिमालयन बेल्ट, इसमें अंदर कहीं ना कहीं जो धरती के अंदर की जो प्लेट्स हैं वो आपस में टकराती हैं, जिसकी वजह से भूकंप के झटके आते हैं और ये हिमालय रेंज में इस तरीके की घटनाएं लगातार देखने को मिल रही हैं। विपनेश।